Hey guys, welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। गाइस, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग कंपैरिजन करने वाले हैं small case versus the index fund. जी हाँ, तो कई लोगों के मेरे पास में यहाँ पे टेलीग्राम के ऊपर मैसेज आया कि लेट सपोज कि अगर किसी ने Mutual Fund के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखी है तो क्या वहाँ से वो विड्रॉल करके अपनी जो इन्वेस्टमेंट है वो स्मॉल केस के अंदर इन्वेस्ट कर सकता है। तो गाइस, इन सभी चीज़ों को समझने से पहले हम लोग स्मॉल केस और index fund दोनों का यहाँ पे कंपेरिजन कर लेते हैं, क्योंकि Mutual Fund के अंदर भी क्या होता है, मोस्टली आप जो लोग इन्वेस्ट करते हैं वो large cap, mid cap, small cap या मल्टी कैप या फोकस फंड, इनमें से ही आप करते होंगे, ऑब्वियसली बात है। तो उसके अगेंस्ट में गाइस अगर हम लोग कंपैरिजन करेंगे स्मॉल केस के साथ में, तो जैसे स्मॉल केस का वन ऑफ the popular है जैसे टॉप हंड्रेड स्टॉक, तो गाइस इसके अंदर आप लोगों को पता होगा कि यहाँ पे आपके दो ETF यहाँ पे इंक्लूडेड है जो कि निफ्टी के साथ में लिंक होते हैं। वहीं पे इसका मैं कंपेरिजन करूंगा यूटीआई निफ्टी इंडेक्स, मतलब सिंपल सी बात है, एक मैंने Mutual Fund उठा लिया UTI Nifty index fund direct growth का, उसके साथ में मैंने एक ETF उठा लिया निप्पॉन इंडिया ETF निफ्टी बीस का। तो इन दोनों के बीच में हम लोग कंपैरिजन करेंगे और जानेंगे कि दोनों के अंदर क्या डिफरेंसेस है और किसमें आपको ज्यादा बेनिफिट मिल सकता है। हम लोग एक बार ETF और index fund दोनों के बीच में एक ब्रॉड ओवरव्यू देख लेते हैं कि दोनों के अंदर मेजरली क्या डिफरेंस होता है। तो देखिए, एक तो ETF आपके जो होते हैं वो एक्सचेंज प्लेटफॉर्म के ऊपर यहाँ पे ट्रेडेड होते हैं, लेकिन जो index fund होते हैं वो एक एएमसी हैंडल करती है, प्लस उसके अंदर यूनिट्स मिलती है आपको, प्लस उसके अंदर आपको एक शाम को यहाँ पे एक एनएवी डिसाइड होती है जिसके ऊपर आप बेसिस पे Mutual Fund जो है यहाँ पे बाय करते हैं। जबकि गाइस ETF के अंदर क्या होता है, आपके यहाँ पे लाइव प्राइसिंग चलती है। एक और यहाँ पे मेजर डिफरेंस ये होता है कॉस्टिंग का। जी हाँ, अगर यहाँ पे मैं ETF की बात करूँ तो यहाँ पे आपकी जो ट्रांजेक्शन फीस होती है, मतलब बेसिकली आप जब स्टॉक्स को बाय करते हैं तो उस टाइम पे आपकी जो फीस लगने वाली होती है वो फीस लगती है सिर्फ, लेकिन index fund के अंदर ये वाली फीस नहीं लगती, लेकिन आपका एक एक्सपेंस रेशियो होता है बेसिकली जो आपका एज कंपेयर टू ETF काफी हाई होता है। तो देखिए यहाँ पे हम लोग प्रैक्टिकल में आपको लाइव ले चलता हूं। जैसे आपका निप्पॉन इंडिया ETF है तो आप देख सकते हैं इसके अंदर यहाँ पे 50 यहाँ पे स्टॉक्स इंक्लूडेड है। वहीं यूटीआई का निफ्टी इंडेक्स जो Mutual Fund है उसके अंदर भी 50 स्टॉक्स यहाँ पे इंक्लूडेड है। तो दोनों के अंदर ही सेम कंपनियां हैं, दोनों के अंदर ही ऑलमोस्ट यहाँ पे जो वेटेज भी है वो यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम है। सो अब गाइस बात करते हैं कि दोनों का यहाँ पे जो एक्सपेंस रेशियो है वो यहाँ पे कितना है। तो आप देख सकते हैं जो ETF का एक्सपेंस रेशियो है वो है पॉइंट जीरो फाइव परसेंट। वहीं अगर मैं Mutual Fund की बात करूं, इसके एक्सपेंस रेशियो की बात करूं, गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं पॉइंट ट्वेंटी परसेंट का यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो है। तो यहाँ पे गाइस आपको कम एक्सपेंस रेशियो मिलेगा ETF के अंदर, वहीं पे आपको Mutual Fund के अंदर ज्यादा मिलता है। तो देखिएगा इसमें प्राइसिंग के ऊपर एक आपको एक लाइव यहाँ पे बेनिफिट बताता हूँ कि ETF और Mutual Fund दोनों के अंदर क्या ज्यादा यहाँ पे बेनिफिशियल है अगर आप लाइव प्राइसिंग के ऊपर खरीदते हैं। देखिए गाइस आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, अभी यहाँ पे आप निफ्टी देखेंगे जैसे आठ तारीख को यहाँ पे इस पॉइंट के ऊपर ये डिप चला गया था, लेकिन उसके बाद में बारह बजे जो है वापस ऊपर चला गया। तो गाइस Mutual Fund के अंदर क्या होता है, आपका दो बजे का कट ऑफ टाइम होता है। तो अगर मान लीजिए Mutual Fund के अंदर आप इन्वेस्ट करते हैं तो गाइस आपको जो एनएवी मिलेगी वो इस वाले पॉइंट की मिलेगी, ना कि इस वाले पॉइंट की। जबकि ETF में क्या होगा, आप इस वाले पॉइंट से भी यहाँ पे अपना जो भी, जैसे अगर मार्केट क्रैश होता है, मान लीजिए जैसे अभी अगर मैं आज की बात करूं तो अभी यहाँ पे दस बज रहे हैं और point thirty eight, thirty परसेंट से मार्केट गिर चुका है। तो देखिएगा आप देख सकते हैं अब ये मार्केट वापस ऊपर जा रहा है। तो अब इसके अगेंस्ट में जो etf है, आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं इंडो निप्पॉन इंडिया etf निफ्टी, तो ये भी जो है यहाँ पे इसको ट्रैक कर रहा है, 0.38% यहाँ पे गिर चुका है इसकी प्राइसिंग भी। तो गाइस यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अभी राइट now आप लाइव प्राइसिंग के ऊपर यहाँ पे बाय कर सकते हैं। इससे बेनिफिट क्या मिलेगा, जब 12 बजेंगे और मार्केट अगर ऊपर भी चला गया तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, बल्कि आपको यहाँ पे रिटर्न मिल जाएगा। जी हाँ, तो इसका सबसे ज्यादा मोस्ट एडवांटेज बेनिफिट यही है कि मार्केट जब भी डिप जाता है, जब भी मार्केट का जब टाइमिंग होता है सुबह 9 से यहाँ पे 3 बजे तक जब भी खुलता है मार्केट, तो उसके टाइमिंग के अंदर जब भी मार्केट डिप जाएगा आप यहाँ पे लाइव प्राइसिंग के अंदर खरीद सकते हैं और वो चीज आपकी Mutual Fund के अंदर पॉसिबल नहीं है। सो, इस तरह से गाइस जब भी मार्केट डिप जाता है उस टाइम पे अगर आप लाइव प्राइसिंग के ऊपर बाई करते हैं तो आपको as compare to mutual fund ज्यादा बेनिफिट मिलता है। अब बात करते हैं कि Mutual Fund किन के लिए ज्यादा यहाँ पे प्रेफर करता है। तो मान लीजिए अगर आप मार्केट को चेक नहीं करते हैं, आपके पास में बिल्कुल भी टाइम नहीं है, तो उस केस में डेफिनेटली आप Mutual Fund के जो index fund है वहां पे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। वहां पे उस, उस सिचुएशन में आपको यहाँ पे स्मॉल केस को अडॉप्ट करने की जरूरत नहीं है, आपके लिए यहाँ पे Mutual Fund बेस्ट है। सो ये गाइस मैंने एक प्रैक्टिकल आपको कंपैरिजन बता दिया smallcase versus the index fund का। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आपके कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.